कि इस तरीके के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको डीएनए के बारे में जानना जरूरी है। और डीएनए प्राइमर, देखिए यहाँ पे इन्होंने पूछा है कि given below are the four sets, four DNA sequences and the set of forward and reverse primer for their PCR amplification. आपको बताना है कि in the absence of any other factor, कोई भी अदर फैक्टर एब्सेंट है but not restricted to TM length and percentage GC, which of the following template primer combination would produce the amplified fragment? कौन से प्राइमर जो है एम्पलीफाइड फ्रैगमेंट को प्रोड्यूस करने वाले हैं? अब ये जानने के लिए जो है थोड़ा सा एक बेसिक चर्चा आपको बतानी जरूरी है। पीसीआर के बारे में आपने सुना होगा, जिसको हम गलती से क्या बोलते हैं, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। अब पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के ऊपर जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि डीएनए को समझिएगा कैसे, मैं एक एक दो दो बेस पेयर लिख के बता रहा हूं, उतने से आपकी कहानी क्लियर हो जानी चाहिए कि डीएनए में एक दो बेस पेयर, जैसे एटी है फाइव प्राइम एंड पे और बीच के बेस पेयर्स को अवॉइड कर दे रहा हूं, फिर यहाँ पे जो है जीसी है, ये थ्री प्राइम एंड है, ठीक है। अब ये एक डीएनए साइज साइज है, इसका जो दूसरा एंड होगा, कॉम्प्लीमेंट्री एंड होगा, उसका फाइव प्राइम एंड यहां से शुरू होगा और ये होगा जीसी, और यहां से जो है ये आएगा टी ए जो कि थ्री प्राइम एंड होगा। इस तरीके से जो हमारे पास एक डबल स्टैंडर्ड डीएनए है। अब डबल स्टैंडर्ड डीएनए के लिए फॉरवर्ड प्राइमर का मतलब है कि वो यहां पे बाइंड करेगा इस थ्री प्राइम एंड पे, फॉरवर्ड प्राइमर जो है यहां बाइंड करने वाला है, तभी जाके सिंथेसिस इसके राइट साइड पे होगी, और जो रिवर्स प्राइमर है वो यहां बाइंड करने वाला है उसका फाइव प्राइम एंड, तभी जाके उसकी सिंथेसिस ये होगी। तो ये रिवर्स प्राइमर होगा और ये जो है फॉरवर्ड प्राइमर होगा। हाँ, एटी, एटी नहीं टी ए होगा जी, बिल्कुल आप सही बोल रही हैं, ए का टी, टी का ए, ठीक है, ये चीज होगी। अब इस चीज पे चर्चा करने की कोशिश करते हैं अभी, ठीक है। अब जब हम इस पे बात करते हैं तो क्या हो रखा है कि फॉरवर्ड प्राइमर जो है वो ये होगा और रिवर्स प्राइमर ये। किसी भी डीएनए सीक्वेंस का, अब देखिए इसके कंपैरेटिवली जब फॉरवर्ड प्राइमर निकाला जा रहा है तो टी का बदला ए और ए के बदले टी, और ये जो फॉरवर्ड प्राइमर है इसका फाइव प्राइम एंड इधर है। फॉरवर्ड प्राइमर एक्चुअली में अगर मेरे पास ये डीएनए टेम्पलेट दिया है, अगर हमें ये टेम्पलेट दिया है, ये वाला टेम्पलेट जो है वो हमें दिया है, तो हम ये बोल सकते हैं कि जो फाइव प्राइम फॉरवर्ड प्राइमर है वो फाइव प्राइम एंड के जैसा है।
है ना। तो forward primer same as five prime end, ये जो है फाइव प्राइम के एंड के जैसा है फॉरवर्ड वाला, ठीक है। रिवर्स वाला जो होगा, अब देखिए रिवर्स प्राइमर जो होगा ये थ्री प्राइम एंड जो आपको दिया है इसका कॉम्प्लीमेंट्री होगा, सी का जी और जी का सी। तो रिवर्स प्राइमर जो है complementary to three prime end, ये जो है कॉम्प्लीमेंट्री होगा थ्री प्राइम एंड का, ठीक है ना। वो भी एंड ध्यान रखते हुए कि जहां पे थ्री है उसका फाइव कुछ ऐसे चलेगा, फाइव थ्री के बदले फाइव और फिर जी और सी ऐसे चलने वाला। ये है आपका बेसिक सा पंगा। अब यही चीज यहां पे यूज करना है। देखिए फाइव प्राइम सीक्वेंस ये दिया हुआ है तो इसका फॉरवर्ड प्राइमर यही होगा। फॉरवर्ड प्राइमर देखिए वही है क्या? नहीं है, सेम जो फाइव प्राइम एंड है वही उसका फॉरवर्ड प्राइमर होने वाला था, वो है ही नहीं। फाइव प्राइम का ये सीक्वेंस जो है, ये सीक्वेंस वही फॉरवर्ड प्राइमर है क्या? देखो नहीं है। यहाँ पे ए जी है तो यहाँ पे ए ए है, बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे देखो फाइव प्राइम एंड ये है तो उसका फॉरवर्ड प्राइमर वही है क्या? देखो वही है, C T T G A C match कर रहा है। डी में देखिए जो फॉरवर्ड प्राइमर है ये वही है क्या जो आपका फाइव प्राइम एंड है? बिल्कुल सही है, सी और डी में मैच कर रहा है। लेकिन रिवर्स प्राइमर भी तो चेक करना है। रिवर्स प्राइमर थ्री प्राइम एंड का क्या होगा? कॉम्प्लीमेंट्री होगा कि नहीं? रिवर्स प्राइमर जो है वो थ्री प्राइम एंड का कॉम्प्लीमेंट्री होगा। तो देखिए थ्री प्राइम एंड जो है ये रहा, इसके लिए इसका कॉम्प्लीमेंट्री ए के बदले टी, सी के बदले जी, टी के बदले ए, कॉम्प्लीमेंट्री दिखता हुआ नजर आ रहा है क्या? ये है। इसका देखिए ये सी के बदले सी है, ए के बदले कॉम्प्लीमेंट्री नहीं है, ये सेम दे दिया है इन्होंने, तो ये नहीं होगा। ओनली कौन सा होगा? सी होगा, सिर्फ और सिर्फ सी होगा। तो प्राइमर के केस में हमेशा ये ध्यान रखें कि जो फॉरवर्ड प्राइमर है वो अगर सिंगल स्ट्रैंडेड टेम्पलेट दिया है तो उसका five prime end forward primer के बराबर है और थ्री प्राइम एंड जो है उसका कॉम्प्लीमेंट्री जो होगा वो रिवर्स प्राइमर के बराबर हो जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट यूज करते हुए इस तरीके के प्रॉब्लम्स को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। बात समझ में आ गई तो अच्छी बात है, और नहीं समझ में आए तो और भी अच्छी बात है।